तो हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे सबके पसंदीदा राजमा चावल। ये सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं और आज हमने कश्मीरी राजमा बनाए हैं, जो रेड वाले राजमा होते हैं ना, ये बहुत टेस्टी बनते हैं। खड़े मसालों का एक बहुत अच्छा सा इसमें फ्लेवर आता है। तो दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मैंने एक कटोरी राजमा को रात को ही पानी में भिगो के रख दिया था और सुबह हमने इसको उबाल लिया है। पाँच सीटी आने के बाद पंद्रह मिनट मैंने सिम पे गैस को करके रखा था और राजमा एकदम परफेक्टली हमारे उबल चुके हैं। एक छोटी सी क्लिप मेरे से मिस हो गई है जिसमें मैंने राजमा को भिगोया था। तो ये देखिए एकदम सॉफ्ट हमारे राजमा हो गए। मैंने ये लाल वाले जो कश्मीर वाले राजमा होते हैं ना, वो वाले बनाए हैं और इसके मसाले के लिए मैंने ले ली है प्याज, लहसुन और अदरक। पहले इनको हम दरदरा सा पीसेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। और ये सब्ज़ी मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप रिफाइंड ऑयल या फिर घी में भी बना सकते हैं। ये कुछ खड़े मसाले जो कश्मीरी राजमा में डाले जाते हैं, जैसे कि लौंग, इलायची, काली वाली इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी। तेल जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच मेथी दाना और आधी चम्मच अजवाइन। राजमा और छोले में आप ये दोनों ही चीज़ें ज़रूर डालिए, क्योंकि राजमा को डाइजेस्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और टाइम भी लगता है। तो इस तरह से मेथी दाना और अजवाइन हमारे डाइजेशन में हेल्प करेंगी। और जो हमने काली वाली इलायची, लौंग और हरी वाली इलायची ली थी, उनको दरदरा सा कूट लिया है और ये छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। अब इन मसालों को एक मिनट तक भूनेंगे। तेल गरम करने के बाद मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे कर दिया था ताकि हमारे जो मसाले हैं ये जले ना। प्याज, अदरक और लहसुन को एक साथ पीस लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं करा है। प्याज को भूनेंगे जब तक इसका पूरा कच्चापन ना निकल जाए। जब तक हमारी प्याज भुनेंगी हम ये टमाटर भी पीस के तैयार कर लेंगे। तो जब भी आप छोले और राजमा बनाएं उसकी ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा ही बनाइए, क्योंकि ये क्या होता है रखे रखे भी गाढ़े हो जाते हैं। तो इधर हमारे जो प्याज हैं ये भुन रहे हैं, बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। जैसे जैसे अब ये भुनती जाएगी ना, बहुत बढ़िया इसमें से खुशबू आने लग जाएगी। लहसुन की और अदरक की बहुत अच्छी खुशबू आती है। और देखिए क्वांटिटी में भी ये कम हो जाते हैं। ये मैंने लिए कुछ पाउडर मसाले, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच मैंने लिया है राजमा मसाला, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच कसूरी मेथी और स्वाद के अनुसार नमक। नमक थोड़ा सा हमने राजमा को उबालते वक्त भी डाला था। मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो हरी मिर्च मैंने टमाटर के साथ पीस के ली हैं।
और देखिए, मसाला डालने के बाद थोड़ा सा पानी डाल के अब इसको भूनेंगे ताकि मसाले जले ना, बढ़िया से भुन जाएँ। एक दो मिनट दीजिए यहाँ पे आप मसाले को भूनने में। जितना बढ़िया आप इसका मसाला भून के तैयार करेंगे ना, उतने ही बढ़िया और स्वादिष्ट आपके राजमा बनेंगे। तो दो तीन बार में मैंने देखिए एक एक चम्मच पानी डाला है और मैं अपनी हर जो भी ग्रेवी की सब्ज़ी बनाती हूँ उसमें इसी तरह से मसाला भूनती हूँ। इससे मसाला अच्छे से भुन भी जाता है, जलता भी नहीं है। तो जब दो मिनट आपका मसाला भुन जाए, बढ़िया से तेल छोड़ दे, तब उसके बाद आप ये पिसे हुए टमाटर और हरी मिर्च भी इसके अंदर डाल दें। और टमाटर को भी अब पकाना है जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए और दोबारा से जो हमारी सब्ज़ी के ऊपर तेल ना आने लग जाए। जब इसके ऊपर से आपको तेल दिखाई देना तो मतलब हमारा जो मसाला है वो पक्के तैयार हो गया। इस जो मिक्सी का जार है इसको भी हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। और अब थोड़ा सा पानी डाल के इसको ढक के थोड़ी देर के लिए पकाएँगे। स्टार्टिंग में मैंने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है, बाद में हम पानी एडजस्ट कर लेंगे। बीच बीच में आप इसको ढकते रहें और बीच बीच में आप इसका ढक्कन हटा के चलाते भी रहें। मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे ही मसाले भून रही हूँ, इसलिए मेरे को बहुत ज़्यादा इसको बार बार चलाने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए, ऊपर से आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा तेल दिखाई दे रहा है, थोड़ी सी भाप आ गई है तो इसकी वजह से कम दिख रहा है। लेकिन मसाला अच्छे से भुन गया है, बहुत बढ़िया इसमें से खुशबू आ रही है। ये देखिए, I hope आपको दिख रहा हो। तो मसाला बहुत अमेजिंग, बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो गया। अब हम क्या करेंगे, जो हमने मसाला भून के तैयार किया है इसको हम कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हमने राजमा उबाले हैं। आप वैसे तो कढ़ाई के अंदर डाल के भी थोड़ी देर पका सकते हैं, लेकिन मैं इसमें दोबारा से विसल लगाऊँगी ताकि बढ़िया से जो ये मसाले हैं राजमा के अंदर इनका फ्लेवर आ जाए अच्छे से। तो इसी कुकर में हम अपना जो हमने मसाला तैयार किया है वो डाल देंगे थोड़ा केयरफुली, क्योंकि यहाँ पे कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म होती है। और कढ़ाई को बढ़िया से धो के आप इसमें एक गिलास पानी डाल के पूरा मसाला इसमें से निकाल लीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत से हमने बनाया है और बहुत अच्छा मसाला बनाया है। यहाँ पे आप चाहें तो एक बार नमक मिर्च टेस्ट कर सकते हैं और आपको कम लगे तो आप और डाल सकते हैं। इसलिए मसाले आप नमक और मिर्च शुरू में थोड़ा कम ही रखिए, क्योंकि ये बाद में डल जाते हैं। और अब अब जितना आपको इसको पतला या गाढ़ा रखना है उसके हिसाब से पानी एडजस्ट कर दें। मैंने एक गिलास पानी कढ़ाई को धो के डाला था और एक गिलास और डाल दिया, तो टोटल दो गिलास पानी हमने डाल दिया है। ऊपर से मैं डाल दूँगी आधी चम्मच घी। बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है देसी घी का। और ढक्कन को कर दिया है बंद, दो से तीन सीटी इसमें लगाएँगे और जब सीटी लगने के बाद सारा प्रेशर कुकर का निकल जाएगा उसके बाद आप ढक्कन को खोलिए और लुक एट this guys, कितने बढ़िया, कितने अमेजिंग हमारे राजमा बने हुए हैं, बहुत मज़ेदार। और इसकी खुशबू तो क्या ज़बरदस्त आ रही है, जो खड़े मसाले हैं उनकी पूरी इसके अंदर से खुशबू आ रही है। और ये देखिए कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं। इसको आप ऐसे तो चपाती के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन राजमा का असली स्वाद चावल के साथ ही आता है।
तो बहुत मज़ेदार राजमा बने हैं, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बने हैं। आप एक बार ट्राई करना इसी तरीके से। और इसे हमने सर्व किया है चावल के साथ। साथ में आप प्याज काट लीजिए, खीरा, नींबू, सभी चीज़ों के साथ ये इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करके जाएँ। चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।